नमस्कार समाचार एक्सप्रेस में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विदिशा शांडिल्या उत्तर प्रदेश के पीली भीट के कोत वाली जहानाबाद शेत्र में मानवता को शर्म सार करने वाला बड़ा मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि कोचिंग में पढ़ाने वाले एक अध्यापक ने हैवानियत की सारी हदे पार कर छे वर्षिये एक मासूम को अपनी हवस का शिकार बनाया दरसल पूरा मामला थाना जहानाबाद शेत्र के एक गाउं का है जहां अच्छे वर्षिये मासूम के साथ उस वक्त दुशकर्म की घटना हुई जब वह पढ़ने के लिए कोचिंग गई थी और बच्ची के साथ दुशकर्म करने वाला कोई और नहीं बलकि स्वेम 24 वर्षिये कोचिंग संचालक है आपको बता दें कि गजेंद्र ने गाउं में कोचिंग सेंटर खोला हुआ है उसी कोचिंग सेंटर में आरोपी ने उस मासूम के साथ दुशकर्म की घटना को अंज पुलिस ने पीडित परिवार की शिकायत पर मामला दर्च किया और आरोपी की तलास शुरू कर दी और काफी मशक्कत के बाद पुलिस ने आखिर कार आरोपी को गिरफतार कर लिया है कर दो लड़कियों को लेगा उसनी मेरे संग अलत काम करा मुझसे चलानी जा रही है जब देखा तो इसके चांगे शिरीवी थी और भी चलानी जा रही है इसकी तकलीफ है इसे बहुत परशानी होई जब गए तो मौके पे थे लड़ने लगे जब मैंने जादब कोशिच करी तो इसकी अम्मा सब्सक्राइब लड़ने लागे घर में गुज़ गया मुझे देखके भाग गया कि मुझवरी करते करते कि ऐसे मैंने कुछ नी करा ते मैंने जादे जमदस्ती पकड़ी दूसरी लड़की थी उसने भी कहा रही हो भाग गया ताना जहनाबाद में और इलाज के लिए अस्पिताल बेजा अभ्यक्त की तलास की गई अभ्यक्त को पुलिस एरासित में लेलिया गया है अभ्यों ऑपंजीकरत कर विभिजनात्म कारवाई कि जा रही है अभ्यक्त के खिलाब को थोर में धने करवाई की जाएगे ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल बांको इट एंटर्प्राइब